पिगना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा अब से तुम्हारा प्रवेश हुआ है, मेरा जीवन दूफर हो गया एक पल का भी एकान संफम नहीं है मुझे, अपने पोटली उठाओ जाओ यहां से अच्छा हुआ ताओ जी और ताई जी ने कुछ सुना नहीं, वो पहले से ही तने दुखी है वो यह सब देखते या सुनते तो, उन पर तो दुखों का पहारी टूट बरता नहीं, नहीं मैं उसे कुछ भी नहीं कहुँगा अच्छा, हाँ हाँ, समझ गया मैं, आपको यही लग रहा है न, कि मैं बदल गया आई और पिदा जी के समान आपको भी यही लग रहा है न, कि जैसे मैं भटक गया है न, किन्तु मैं भटका नहीं, अब उचित मार्थ पर आया हूँ एक यूवा का सौंदरे के प्रती आकरशन, जीवन का आनंद लेना, और एक आन के इच्छा, ये तो, ये तो सवभाविक है लगता है, आपसे मेरा आनंद देखा नहीं जा रहा लगता है कि असरो नहीं जारी का आनंद देखा प्रत्रत्रत्रत नहीं, जीवन की लिए में बडऱ् रहाँ झाल झाल जाता है अबोध हो जाते हैं लोग भूल जाते हैं लोग भगवान की प्रतिमा को पलट देने से मंदिर में अंधेरा कर देने से भगवान की आंके बन नहीं हो जाती भगवान की दृष्टी से कुछ नहीं चिपता कुछ नहीं बच्चता इसी लिए मनुश्य जो भी अनुचित करता है वो उसकी अंतरात्मा देख सकती है और जो अंतरात्मा देख पाती है वो परमात्मा भी देख सकते हैं भगवान को सब ग्यात होता है और पुंडली को उसे नकाने का पैयास कर रहा है जो उसकी अंतरात्मा देख सकती है इसी लिए वो कुमार पर जाने के लिए प्वेरित हो रहा है अरे गुरू प्रेम के गुरू मन के स्वामी उठिये अरे जाग जाईए जल्दी उठिये क्या हुआ क्यों उठा दिया इतना सुंदर सुपने देख रहा था मैं सुपन यहां तमाप्त होते हैं वहां से वास्तविक जिवन शुरू होता है अब हमारे साथ चलिए हम आपको सुपनों के संसार से अथिक सुंदर दरश्य दिखाएंगे वैसे वास्तविक सुंदर्ता तो महर में दिखाई देते हैं गुरू क्या हुआ पुत्रदिवाकर तुम यहां क्यों सो रहे हो अवश्य कुंडलिक में तुम्हें अपने कक्ष से बाहर जाने के लिए कहा होगा अब मुझे कोई संदे नहीं रहा वो बुरी संगती के प्रभाव में इतना गहरा चला गया है कि अब अच्छे बुरे का भेट पुर्ण रूप से भूल गया है सत्य कहा रहे हो ना तो हाँ गुरू हम सत्य कहा रहे हैं आप हमारे साथ चलियो तो सही उसे रोकने का और सुधारने का समय भी अन्य था बहुत देर हो जाए अब मुझे ही कुछ करना होगा स्वामी रूकिये कहा जा रहे है आप मुझे मत रोकियो आज उसे न समझाया तो छोटी भूल बड़ी भूल बन जाएगी और फिर भूलों की श्रिंखला में ऐसा उलजता जाएगा कि इस भूल भूलया से बाहर निकलना असंभभ हो जाएगा उसे रोकना होगा उसे समझा आना ही होगा मुझे गुरू जब आपने निर्णा नहीं लिया है कि आपके सच्चे मित्र कौन है तो एक पल का विलम मत कीजिए चलिए आप हुमारे साथ पुंडलेक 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 गुरू अब और सोच विचार नहीं कर सकते पाल की तैयार है चलिए पुंडलेक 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 अरे चलिए गुरू चलिए आईये ले चलिए चलिए पाल की तैयार है पुंडलेक मैं भीतर आ रहा हूं त्रहसे पुंडलेक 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 अरे तैयार हूं रहू भक्त जानु देव का पूत्र रहू को छोड़ उस संगती के संगत में पढ़ गया फ्रेम का गुरू कौन है? हमारा भाई बुर्डलिक है फ्रेम का गुरू कौन है? हमारा भाई बुर्डलिक है शमा करना प्रभू, पुंडिलिक को पता नहीं, उससे एक कैसी भूल हो रही है। स्वामी, आप चिंता मत कीजिये, मुझे एक अउसर दीजिये, आज जब वो घर लोटेगा, मैं उसे समझाओंगी। मुझे पूरा विश्वास है, वो अपने आईगा कहां मानकर स्वयम को सुधार लेगा। मुझे इस बात का भय है, कि कहीं वो इतनी बड़ी भूल ना कर दे, जिससे जिस प्रकार उसने अपने प्रभू का मुख मोड़ा है। उसी प्रकार कहीं, प्रभू ने भी उससे मुख मोड़ लिया तो… प्रभू महा ही ए उससे आतक है, जा आतक है लिंए मै उसप्सेशckt बड़ूवा भी गल, आorry है। पार प्रणाशन हम प्रप्स प्रणा प्रणाश हमें अर्फ भार लूटाश झाल दो आजय कर दो आर रहां जब है यह पुंदलिक का कैसा अशिष्ट आचरण है ये क्या प्रबद है क्या आप भी अपने भग से अपना मुख फिर लेंगे नहीं रादे भग भले ही भगवान से मुख फिर ले किन्तु भगवान अपने भग से कभी मुक नहीं फेड़ते ऐसे समय पर भगवान का ध्यान भग पर और बढ़ जाता है उस एक अवसर की प्रतीक्षा में जब एक भग फिर कुछ ऐसा कर सके जिससे भगवान के लिए उसका हाथ थामना उसे उचित माज दिखाना संभव हो सक और प्रभू परम श्री कृष्ण बस उस एक शण की प्रतीक्षा में ही थे जिससे वो पुंडलिक की उचित पत्थ पर लोटने में सहायता कर सके यही भगती की मर्यादा और यही भगवान का हिर्दय है जो सदा भगत की भलाई करने को लालायत रहता है यही तो आप भी कर रहे हैं न प्रभू मुझे एक और औसर दे रहे हैं कि मैं उचित मार्ग पर लोट सकूँ और यदि आप अपना प्रयास रोग भी देंगे मैं तब भी प्रयास करता रहूंगा अपने भक्त की भक्ती को भगवान सर्वाधिक महत्व देते हैं क्योंकि भक्त की भक्ती है तो भगवान भी है किंतु पुंडलिक के भीतर काम विकार का जो पिशाद जागरित हुआ था वो उसे अपनी भूल समझने ही नहीं दे रहा था इसलिए भगवान को भी अवसर नहीं मिल रहा था और अब तो उसकी स्थिती और भी बिगड़ने वाली थी जाओ bedrooms जाओ मिल पारी थाली ठेल इसकार तर भी से 20 पे बहा हा थाले को भी सफ हुआ धुआम भाड़ने इन एलकार तेल रहे पारे लुआ़ने लुआवरना लेैंस्वा़ने पाराफ याश्संते रहावने स्वामी, इतनी देर तो वो घर से बाहर कभी नहीं रहा भोर में ही बिना भूजन की ये चला गया पता नहीं कहां भूगा बैसा बढडक रहा होगा रेम्गा गुरू कोद है? हमारा हाई बुणलिग है रेम्गा गुरू कौद है? रेम्गा गुरू कौद है? अंगर स्वामी कौन है अंगर स्वामी कौन है हमारा हाई कुण्ड लिख है विजेता गरुजो घर के भीतर का यूद्ध जीत जाता है वही विजेता के लाता है कहीं ऐसा ना हो कि आप इनके फिर से अधीन हो जाओ और इनके हाथ की कटपुतली बन जो मैं चलता हूँ यह सब क्या हो रहा है पुत्र यह किसकी संगती में पढ़ते जा रहे हो तुम आज भोर से ही घर से बाहर हो तुम ना आज तुमने हमारे साथ पूजा की ना अपने गोविन की सेवा और अरधना की ना अपने पिता के साथ ग्यान के लिए बेठे ना हमारे साथ भोजन किया यह सब क्या हुआ तुम्हें तुम्हारे चेहरे का भाव बता रहा है तुमसे भूल हुई है मुझे पता था तुम उसे स्विकार करोगे मुझे अधिक समझाने की आवशक्ता नहीं होगी अब कल से तुम अपनी पुरानी दीमचरिया पर आ जाना पुत्र मुझे पता है तुम अपनी आई का कहना मानोगे आई मैंने बाल्याकाल से आपकी हर आग्या का पालन किया है उसी में आनन को ढूटा है परन्तो अब मेरे मित्रों ने वास्त्री कानन से मेरा परीचे करवा दिया है इसलिए उचित मार्ग तो मुझे अब मिला है और मुझे क्यात है पिताजी की सीख कि जिस कारे में आनन भी ले वही करना चाहिए कल से तुम भी चलो मेरे साथ तब तुम्हे ग्यात होगा आनन दिन करन्तों में नहीं परमारण तो कई और है कुंडलिक यह यह मैंने उचित नहीं किया जो जो घर के इतर का यूद तो जीत जाता है वही विजेता के लाता है नहीं इस पे मुझे पुरा लगने का कोई कारण नहीं तब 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 तुम्हे लगने का पाते है आप मुझे बार बार घूर कर गलानी का अभास क्यों करवा रहे हैं। अपना जीवन अपने अनुसार जीने का सभी को अधिकार है। इसलिए अभी मुझे शमा कीची। यूर वो बार बार इसलिए झाली करता कीची का सभी के अभी मुझे मुझे शमा का भी मुझे का सिक एक अबदा रहे हैं। आप ऐसे नहीं मानेगे मेरे पास उसका उपाए है जब मन में अपराद बोध का अनुभव हो तो ऐसा लगता है कि सबकी द्रिष्टी उसी पर टिकी है पुंडलिक को भी यही आभास हो रहा था इसलिए वो बार-बार कुतर्क कर स्वयम को ही समझाने का प्रयास कर रहा था और प्रभूश्री कृष्ण से अपना मुक्ष पाने पर विवश्था अपने अनुसार जीवन जीने का उसका अनुभव करने का सभी को अधिकार है किन्तु दूसरों के सुख का हनन कर नहीं जीवन के चार पुरुशार्थ धर्म, अर्थ, काम, मुक्ष में भी धर्म ही प्रथम है अर्थात, अर्थ भी धर्म से ही अर्जित किया जाना चाहिए काम भी विवाह की मर्यादा में रहकर ही अनुभव किया जाना चाहिए शास्त्रों के अनुसार ऐसा करने पर ही मोक्ष की प्राप्ती होती है ये तो पुंदिलिक को भी ग्याद था भीतर ही भीतर ये ग्यान उसको कचोड भी रहा था किन्तु उस समय वो काम और मोह जैसे विकारों के वश में था उनके अधीन था तो क्या जानुदेव और सक्तिवती ने उसे समझाने का प्रयत्म नहीं किया प्रभू? वो तो निरंतर प्रयास करते रहे किन्तु पुंदिलिक का मन जिसमें भी लगता था वो उसी में एकाग्र हो जाता था ये उसका मूल स्वभाव था इसलिए अब अन्य कोई उसे उस कीचड से नहीं निकाल सकता था स्वयम उसकी अंतर आत्मा के जाग्रित होने पर ही ये समभव था किन्तु वो तो उस दलदल में और गहरा उतरता जा रहा था अपने गोविंद और उनकी भक्ती से वो जितना दूर जा रहा था अनुचित कारियों के लिए उसका साहस उतना ही बढ़ रहा था पुरू वो कौन इस्त्री है जो आपको ऐसी भागई है इसके सम्मोहन पाश से आप निकली नहीं पारे पुर्लिक को आज तक ऐसी कोई लड़की मिली ही नहीं जिसके सम्मोहन पाश में पुर्लिक बन पाए बस उसे की कलपणाओं में खोया हो जो मेरे योग्यों मेरी रानी बनेगे जो इतनी सुन्दर हो कि अन्या सभी सुन्द्रियों को मिला भी दिया जाए तो उसके सामने टिक ना पाए जो अत्पत हो सुन्दर्य की देवी हो ऐसी अती सुन्दर कंद्या कहा मिलेगी गुरू? मिलेगी? क्यों नहीं मिलेगी? संसार में कुछ पिया संभव नहीं लेकिन इसका पता सिर्फ एक ही व्यक्ति दे सकता है दयाकर दयाकर उष्पुवाला दयाकर की दुकान पर फूल तो क्या? पंखोडी भी बिना मोल नहीं मिलती काट बांग लो जी पर हाँ कोई पहली बार आए तो रूची लगाने के लिए कम मुल्या में दे देना पर बिना मुल्या नहीं समझ गए? अज कर दोटे बारो पारो बारो कर दो कर दो कर दो हां हां तुम्हारी टोकरी सजादी हैं तुम्हारे लिए मैं सारे नियम भंग कर दूंगा तुमसे कोई मुल्य नहीं लूंगा ने पहचान लो बहुत विशेश गराक है ये अरे वाह ऐसा भी हमें विशेश क्या है जो दया कर किसी पे दया नहीं करता बिना मूल किसी को पुष्प नहीं देता वो बिना कुछ लिए पुष्पों की बरी टोकरी दे रहा है केत की वाई आप इतनी भी ना समझ नहीं है चंद्रकला जैसी चांद है आपके पास और उस चांद के लिए दया कर अपने प्राण तक दे देगा तुम मांग कर तो देखो प्राण मारे प्राणों का इतना मोल नहीं कि चंद्रकला तुम्हें मिल जाए चंद्रकला की एक जलक पाने के लिए तुम्हें बहुत कुछ करना होगा करूगा अवश्य करूगा बताओ तुसे क्या करना होगा मुझे तो ठीक है पकर लाओ किसी दनी को जो चंद्रकला की चात्नी में स्वें को भूल जाए उसके प्रेम पाश में ऐसा उल्चे कि उसे रानी बना कर रखे उस पर अपना सब कुछ लुटा दे उसकी प्रतीक मांगे पुरी करे ये क्या ख्या रही हो इसमें मेरा क्या लाब चंद्रकला का साथ तो मुझे चाहिए दया कर पुष पेचते पेचते तुमारे मस्तिक्ष में सुगंद की चगा फूसा आबारा है अरे धन लुटाते लुटाते कभी तो धनी निर्दन बनेगा तो बस चंद्रकला तुमारी ही हो जाएगी सत्य कह रही हो ना कैत की भाई जाओ ऐसे किसी को ढूंड के लाओ संभव है इसी कारण तुमें चंद्रकला के दर्शन मिल जाए ऐसे? अब ऐसा धनी का ढूंड हो और उसे यहाँ कैसे लाओ? तब तो इस दयाकर पुष्प वाले से आज ही मिलना होगा मुझे किन्तु ये कार्य है मैं अकेला ही कारूंगा वच्सपुनलिक कहां जा रहे हो तुम? तुम्हारे घर पे तो ग्यान सभा होने वाली है मुझे जो क्या नानंद चाहिए वो आप व्रद्धु मुप की सभा में जाकर कहां मिलेगा? आप भी बताईए वहाँ जाकर मैं क्या करूंगा? तो आप चाहिए अपनी सभा में और मैं चला अपनी सभा में जानुदेव के पुत्र में संसकार नाम का कोई वेवहारी शेश नहीं रहा आज किसी भी प्रकार से ज्यान सभा में पुंडलिक के पिता से बात करनी ही होगी आज भ्राताई जानुदेव को उत्तर देना ही होगा अपना ज्यान वो अपनी पुत्रग को क्यूं नहीं दे रहे हैं उसका बुरा अचरण चरंपार कर रहा है तो वो उसे क्यूं नहीं रोक रहे हैं महापंडेश जानुदेव का सिस्चाचारी पुत्र हैं? यहां, यह मार्क तो नहीं भठक गया है। अटका नहीं है मालिक, अटका है, हमारी और ही आ रहा है। यहां क्यों, अभी कुछ दिन पूर्व, एक अधर्मी चोर को दंड दिया था इसे। कहिए मेरे पीछे तो नहीं। दयाकर पुष्पवाले आप ही हैं। नहीं, दयाकर तो यह है, मैं तो इनका सायागभर हूँ। किन्तु यह तो बताईए क्या भूल हुई है इनसे, जो आपको यहां आना पड़ा। फूल? फूल कैसी? मैं तो यहां पुष्प लेने आया हूँ। किन्तु यहां के पुष्प आपके किस काम के? यह तो फूजा में नहीं चड़ाये जाते हैं। किन्तु आपको जो भी पुष्प चाहिए, ले जाए। मैं तो सुन्दर पुष्पो का प्रेमिय हूँ। पर इन पुष्पो से अधिक कोई सुन्दर हो तो बताला। अवश्चे मेरी परिक्षा ले रहा है। मुझे कुछ नहीं कहना चाहिए। और किसी सौंदर्य का तो पता नहीं। यह पुष्प भी है मेरे पास। पुचित है। लगर के सबसे शक्ती शालिय और धनी व्यक्ति के पुत्र है यह। किन्तो अपते पिता से पूर्ण रूप से विप्रीथ है। पत भ्रष्ट है। इसकी पूरी मित्रमंडली है। जो गाउं की सभी यूतियों पर द्रिष्टी रखती है। पकड़ लाओ किसी धनी को, उस पर अपना सब कुछ लुटा दे। उसकी प्रतेक मांगे पुरी करेगा। ऐसे किसी को डून के लाओ। संभव है इसे कारण तुमें। चंद्रकला के दर्शन बिल जाओ। महोदे! महोदे! पुंडलिक भाई रुकियो तो! मैं समझ गया आपको क्या चाहिए। तब तो हाथ जटक दिये थी। अब क्या समझ आ गया तुमें। कहीं तुमारी बुद्धी में कोई छल तो नहीं आ गया है। इतना सहस मुझ में कहा। इस नगर की जो सरवादिक सुंद्री है सौंद्र्रे की जीवित मूरत है। मैं आपको उसके पास ले गजा सकता हूँ। तुम सत्य कह रहे हो ना? वो सुंद्री जहां खड़ी हो जाए। वहां बहार आ जाए। उसका मुखडा उसका मुखडा चंद्रमा की चमक को भी फीका कर दे। बोली इतनी मधूर कि कोयल भी लज्जा जाए। जाल ऐसी केहरन भी छिप जाए। जो गुलाब की पंखडियों से भी अधिक कोमल है। ऐसे नित्र कि उनमें बस डूबने का मन करे। और क्या कहूं। उसके पाओं के घुंगरों की चंचन। जैसे। जैसे। जैसे क्या। जैसे इसा क्या होता है उसके भाओं की खुंगरों की खनक से। स्वैम उसके अनुसार नित्य करने का मन करता है। अच्छा। इतनी सुन्दर है वो। नाम क्या उसका। चंद्रकला। उसे देखे विना ये अवस्था है तो देखने पर क्या होगा। जो तुमने कहा वो सत्य है तो आज ही मेरी उससे भेट करवा। इतना असरल नहीं है। धन चाहिए होता है उसके लिए। एक कोटली धन भी कम पड़ता है। जो चाहिए वो करोगा। पर आज रात्री मुझे उसके तर्शन चाहिए। पुंडलिक यहां इस दयाकर पुष्पुवाले के साथ विश्वास नहीं होता। शन भंगुर संसार का आनंद भी शनिक होता है। इसलिए व्यक्ति को सोच विचार कर कदम उठाना चाहिए। झालब है। यहां रात्री मुझे नहीं होता हैं